तो आज के इस वीडियो में आप वार्टसप का आपको एक ऐसा अमेजिंग फीचर बताने वाला हूँ क्योंकि वार्टसप ने नए अपडेट में वह फीचर आपको दिया है तो डेफिनेटली बहुत ही अमेजिंग फीचर होने वाला है क्योंकि इस फीचर में आप बिना कॉ कर सकते हो बिना उसका contact number लिए आप उसे WhatsApp पे चैट कर सकते हो वह कैसे होने वाला है इस वीडियो में आपको पूरा तरीका बताने वाला हूं फुली डिटेल से ये वीडियो में आपके लिए के आया हूं तो आपको पूरा वीडियो जरूर देखना है अगर आप इस feature को जाना चाते हो इस feature का फायदा उठाना चाते हो अगर आप किसी को अपना बिना contact number दिये उसे बात करना चाते हो या फिर आप नहीं चाहते है कि यह इस वेक्ति के पास मेरा contact number जाए क्योंकि अगर उसके पास आपका contact number वगएरा होगा तो आपको call वगएरा भी कर सकते हैं तो इसको देखते हैं वर्टसप ने इस feature को launch किया है जिसे आप बिना उसका contact number दिये या फिर किसी का contact number बिना लिए आप उस person से वर्टसप पे chat कर सकते ह हो वीडियो कोल कर सकते हो तो बिना इस देरी के चलना होगा mobile screen पे और अभी तक आपने मार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर ले ऐसी वाटसप टिप्स एंड ट्रिक के लिए तो मिलते हैं mobile screen पे तो गज इस feature का फायदा उठाने के लि जैसे मैं अपना वाटसप यहां पे ओपन कर लेता हूं वाटसप को ओपन करने के बाद में simply आपको उपर की तरफ में थरी डोट का आइकन दीखेगा नाम की सामने आपको यहां पर एक का इक आईकन दिख रहा होगा scan का सा icon है जो मैंने यहां पर ticker को दिखा रखा इस पर आपको click कर देना है तो simply मैं इस पर click कर देता हूँ इस पर click करने के बाद में आपको यहां पर my code का एक option मिलेगा और आपके सामने एसा एक picture शोगा तो आप देख पा रहे हो इस screen पे यह QR code scan हो चुका है तो इसको करना क्या है आप अगर किसी वेक्टिक को अपना number वगेरा नहीं देना चाते हो तो simply आप उसे यह screen short बेज़ सकते हो या फिर वो directly आपके phone में इसे scan करके आप से contact हो सकता है आप से chat कर सकता है तो अगर आप भी किसी दूसरे person का scan करना चाहो तो आपको simply my code के आगी जो scan code है इस पे click कर देना है click करने के बाद में आपको कुछ ऐसा interface यहाँ पे देखने को मिलेगा यहाँ पे आप दूसरे का QR code scan कर सकते हो अगर आप किसी का दूसरे का scan करते हो तो simply आप उसे जुड़ पाओगे बिना contact के अगर आपके पास उसका screen या photo वगेरा है उसके my code का तो आपको simply यहाँ पे icon प से कर लेना तो automatic आप उससे connect हो जाओगे और आप उससे चेट वगेरा कर पाओगे तो मैं इसको आपको simply करके दिखा देता हूँ एक बार तो गाइज मैं आपको एक contact करके दिखा देता हूँ कि कैसे आपको contact करना है अगर आपके पास scan उसका code आपकी फोटो कोड की तो यहाँ पे simply आपको क्लिक करने के बाद में वो फोटो मेरे पास simply यहाँ पे आ आ चुकिए तो इस परकार आपको करना तो simply यहाँ से automatic deduct होके उ इसके पास तो यह था कुछ तरीका उसकी profile से बात करने का किसी unknown person से बात करने का आप उसका code scan कर सकते हो और simply उससे बात कर सकते हो तो उमीद करता है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें और प्लीज रहें सलामत रहें